हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube channel Knowledge All About में स्वागत है। मैं हूं श्रवण पटवा। दोस्तों, आप सभी को जिसका बेसब्री से इंतज़ार था उसका फाइनल मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। हम बात कर रहे हैं दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे बिलासपुर छत्तीसगढ़ के आईटीआई अप्रेंटिसशिप भर्ती 2020 की, जिसमें कुल 432 पदों के लिए दिनांक एक आठ दो हज़ार बीस से तीस आठ दो हज़ार बीस तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। इस वीडियो में डिटेल वाइज नोटिफिकेशन के ज़रिए हम डिस्कस करने वाले हैं मेरिट लिस्ट में किनका किनका चयन हुआ है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कब बुलाया है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। जो अभ्यर्थी दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे बिलासपुर आईटीआई अप्रेंटिसशिप के लिए फॉर्म भरे थे, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे द्वारा दी गई हर नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलती रहे। दोस्तों, इस प्रकार जो है आप देख सकते हैं कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का प्रोविजनल मेरिट लिस्ट फाइनल जो है जारी कर दिया गया है। इसमें देख सकते हैं सिलेक्शन लिस्ट प्रोविजनल। इसमें आप अपना trade, application code, date of birth, candidate name, candidate father name, category और रिपोर्टिंग डेट, किस डेट को आपको वहां उपस्थित होना है, दिया हुआ है। इस प्रकार आप इस पीडीएफ में अपना चयन देख सकते हैं। नाम आपका, candidate name, father's name, date of birth, सारा डेटा दिया हुआ है। आप यहाँ से अपना चयन लिस्ट देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों, इसका कट ऑफ जारी नहीं किया गया है, इसलिए मैं नहीं बता सकता कि कितनी कट ऑफ कैटेगरी वाइज हर ट्रेड के लिए गई हुई है। जिनका चयन हुआ है वे मेरिट वे अपने मेरिट लिस्ट के हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना मेरिट लिस्ट कट ऑफ का गया है। साथ ही इस पीडीएफ का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप आ-, आसानी से डाउनलोड करके अपना चयन लिस्ट देख पाएंगे। जिनका सिलेक्शन लिस्ट में नाम नहीं आया है उनका कोई उपाय नहीं है। साथ ही सेकेंड लिस्ट भी आने की कोई उम्मीद नहीं है। यहाँ जो है प्रतीक्षा सूची भी जारी किया गया है ट्रेड वाइज।
जिनका रिपोर्टिंग डेट जिस डेट को बुलाया गया है, यदि वे अभ्यर्थी उस डेट को नहीं पहुंच पाते हैं तो उनके जगह पे जो सीट रिक्त रह जाएगा उसमें प्रतीक्षा सूची वाले को बुलाया जाएगा। उनका अभी इस जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है सिलेक्शन लिस्ट का, उसमें जो है रिपोर्टिंग डेट नहीं दिया हुआ है। उनका अलग से जो है मेल उनको किया जाएगा कि किस डेट को उनको रिपोर्टिंग के लिए पहुंचना है। इसमें प्रतीक्षा सूची मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ पे दिया हुआ है, आप लोग उसे भी देख लें। दोस्तों, जिनका चयन रेलवे अप्रेंटिसशिप दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के लिए चयन हुआ है, उनको नॉलेज ऑल अबाउट परिवार की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। साथ ही मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि रेलवे से अप्रेंटिसशिप मिल पाना बहुत मुश्किल होता है। आप लोग जिनका चयन हुआ है ज़रूर अप्रेंटिसशिप ज्वाइन करें, क्योंकि अभी बिना अनुभव प्रमाण पत्र का एक तरह से जो अप्रेंटिसशिप है आपका कुशल कारीगर का एक जो सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है, अनुभव प्रमाण पत्र NTC sorry NAC national apprenticeship certificate बहुत ज़रूरी होता है। एक अनुभव प्रमाण पत्र के तौर पे आपको जो है वो काम आता है। साथ ही अप्रेंटिसशिप कर लेने के बाद आपको रोज़गार का चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और रेलवे जब अपनी भर्ती लेती है तो साथ ही उसमें जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप किए होते हैं उनको जॉब का चांस ज़्यादा बनता है। ये देखिए यहाँ पे वेटिंग लिस्ट जो है जारी किया गया है ट्रेड वाइज, आप लोग इसको देख सकते हैं। यहाँ पे रिपोर्टिंग डेट प्रोवाइड नहीं किया गया है, किस डेट को उनको उपस्थित होना है। उनको स्थान रिक्त होने पे जो है उनको मेल के थ्रू मेल किया जाएगा कि किस डेट को रिपोर्टिंग होना है। तो आप लोग जो भी यहाँ अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन किए थे वे लोग अपना ईमेल चेक करते रहें, ताकि आपको जो है जो भी जानकारी मिलेगी आप उसे तुरंत देख पाएँ। साथ ही इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाना है यह भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको टेंथ, ट्वेल्थ, आधार कार्ड, साथ ही एक आईडी प्रूफ, फ़ोटो कलर चार से पाँच हाल ही का फोटोग्राफ खींचा हुआ होना चाहिए, साथ ही आईटीआई ऑल सेमेस्टर और जिनका दो दो ईयर का होगा, जैसे फिटर इलेक्ट्रीशियन वाले लोग, वे अपना ऑल सेमेस्टर और साथ ही जो सेमेस्टर का होता है वो सर्टिफिकेट भी ले जाएं। एनटीसी प्रमाण पत्र भी ले जाना है। जो अभ्यर्थी आरक्षण कोटे वाले हैं जैसे S T, S C, O B C, P W D, उनको जो है अपना जाति प्रमाण पत्र साथ में लेकर जाना है। साथ ही आप लोग को कैरेक्टर सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र भी ले जाना है और पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट भी ले जाना है। साथ ही इस पीडीएफ के अंत में जो है एक डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट दिया हुआ है फॉर्मेट मेडिकल सर्टिफिकेट का, उसको आपको प्रिंट करा के दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए यहाँ पे मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट दिया हुआ है, इसको आप लोग को प्रिंट करके मेडिकल सर्टिफिकेट बनाकर ले जाना है। मेडिकल सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है। मेडिकल सर्टिफिकेट को ले करके आपको जाना ही है जिस दिन आपका रिपोर्टिंग डेट दिया हुआ है। यदि आपका पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट नहीं हो पाता है किसी कारणवश तो बाद में भी ले जा सकते हैं, किंतु मेडिकल सर्टिफिकेट ज़रूरी है, इसको उसी दिन लेकर जाना है। और साथ ही कोशिश करें कि जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपका पूरा कम्प्लीटली उसी दिन ले जाएं, क्योंकि हो सकता है यदि आपको अवसर नहीं दिया जाता है तो आप चूक जाएंगे। इसलिए जिस दिन आपका रिपोर्टिंग डेट है उस डेट को आप लोग को पहुंचना है, क्योंकि वो डेट फिक्स होता है। और साथ ही इसमें किसी भी प्रकार का घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका जो चयन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सही पाए जाने के बाद हो जाएगा। यहाँ कोई भी इंटरव्यू आप लोग का नहीं होगा, इसलिए घबराएं नहीं, आराम से जाएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अलग वीडियो में अलग टॉपिक के साथ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.